इंडिया की तरफ देख रही है Chandrayaan 3 के बारे में, इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? पूरा विश्व ही भारत को देख रहा है आज।
देखिए, ये बात एकदम सही है, पूरा विश्व इसमें भारत को देख रहा है और विभिन्न स्पेस एजेंसियां भी उत्सुकता से Chandrayaan 3 के इस मौके को जो है पूरी तरह से वो ट्रैक कर रहे हैं और वो देख रहे हैं। और इसके साथ साथ आप ये बात समझिए कि इसरो इस समय संसार की चार पांच सर्वश्रेष्ठ या सर्वोच्च स्पेस एजेंसीज में से एक है। तो ये एक बहुत बड़ी बात है। और आज शाम को जो कुछ हो, होना है और चंद्रमा पर लैंडर रोवर की जो उतार है वो पूरी उम्मीद की जाती है कि सक्सेसफुल होगी। हमें इसरो के कॉन्फिडेंस पर पूरा भरोसा है और उम्मीद करते हैं कि ये सब सही होगा। इसके साथ जो है इसरो जो है संसार का की चौथी स्पेस एजेंसी बन जाएगा जिन्होंने चंद्रमा पर सुरक्षित अपने स्पेस प्रोब्स को उतारा।
सर, और एक बात, अभी Chandrayaan 3 के बेनिफिट्स क्या है और फीचर्स क्या है? आगे फ्यूचर्स में क्या-क्या, फ्यूचर में क्या-क्या बेनिफिट होंगे, इसके फीचर्स क्या है, क्या-क्या लाभ होगा आगे भारत को Chandrayaan 3 सेफ लैंडिंग के बाद?
देखिए, एक बहुत बड़ा रास्ता खुल जाता है। सबसे बड़ी बात यह है कि सक्सेसफुल लैंडिंग जो है अपने आप में एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है। इसरो ने इसको जो है डेमोन्स्ट्रेशन के रूप में लिया है और इससे पहले भी जो है प्रयास हुए हैं वो इसरो के अच्छे उद्देश्य से थे और फिर जो भी कमी रह गई उसको अच्छी तरह से पूरा किया गया, लैंडर को ज़्यादा मजबूत किया गया, सॉफ्टवेयर में उसी हिसाब से जो है इम्प्रूवमेंट और संशोधन किए गए, ट्रेजेक्टरीज को पूरी तरह से ध्यान से देखा गया कि किस तरह से ट्रेजेक्टरीज को फॉलो किया जाना है। अब तक की जो यात्रा है वो बड़ी अच्छी रही है और जिस प्रकार से उम्मीद की जाती थी उसी प्रकार से रही है। लेकिन आने वाले समय में जो है इसरो को बहुत जो है एक ऐसी मान्यता मिलेगी कि वो उसको जो है उससे हमें जो है बहुत खुश होना चाहिए। और जहाँ तक बात बेनिफिट्स की है तो इमीडिएट बेनिफिट जो है वो विज्ञान की दृष्टि से है, क्योंकि हमें चंद्रमा की सतह की, उसके वातावरण की और उसके भीतरी हालचाल का जो है हमें जो पता लगेगा वो दक्षिण ध्रुव के इलाके में आज तक कोई नहीं गया। तो इसरो के जो लेबोरेटरी जैसे एक किस्म से ये हैं, तो इसरो के जो इंस्ट्रूमेंट्स हैं जिस हिसाब से काम करेंगे और डेटा भेजेंगे उसके आधार पर भारतीय वैज्ञानिक बहुत सी नई बातों को दुनिया के सामने लाएंगे। लेकिन आने वाले समयों में अगले मिशंस भी हैं, चंद्रयान 4 और चंद्रयान 5 की भी बातें हुई हैं और चंद्रयान 4 तो जापान की स्पेस एजेंसी के साथ होना है। तो देखते हैं जैसे जैसे कदम आगे बढ़ते जाते हैं हम बहुत कुछ जो है विज्ञान के क्षेत्र में प्राप्त करते जाते हैं, अचीव करते जाते हैं।
तो लास्ट क्वेश्चन।